हेलो गाइज और वेलकम बैक मैं विनाश और आज हम अपने स्टूडेंट खबरी के चैनल पर जो कि आपको बहुत पसंद है उसमें देखेंगे एरोनॉटिकल इंजिनिरिंग और एरो स्पेस इंजिनिरिंग एग्जेक्ली एग्जेक्ली होती ही क्या है हम उसके करियर प्रस् पर चलिए हम स्टार्ट करते हैं वाट इस एरोनॉटिकल इंजिनिर्इंग सबसे पहले question से तो आप देख सकते हमने स्क्रीन में आपको एक definition दिख रही होगी कि वाट इस एर्रॉनॉटिकल इंजिनिरिंग अगर मैं सिंपल डेफिनेशन में बोनू तो किसी भी चीज की इं इंजिनिरिंग के अंदर ये एक बहुती स्पेशलाइज प्लेस है बहुती स्पेशलाइज जो करियर ऑपॉर्चुनिटी है क्योंकि इसमें आप डायरिक डील करते हैं एवियेशन इंडस्ट्री में अब जल्ली से हम जान लेते हैं एलेजिबिटी और सेलेक्शन क्राइडिया क्या है तो आफकोसी बात है इंजिनरिंग शब के साथ आपको 10 प्लस 2 चाहिए विद पीसी एंठीक आप बीटेक करेंगे आपका सेलेक्शन जो की होता है वो साइंस सब्जेक्स के साथ होता है और क्वालीफाय करने के लिए आपक आपको स्क्रीन पर देख रहा है और इस कोर्स की डूरेशन आपकी सिर्फ दो साल होगी ना की चार साल जो कि आपको ग्रेडिवेशन के तुरू के टाइम पर करना पड़ा था अब अगर हम टॉप एरनॉटिकल इंजिनरिंग कॉलेजिस की बात करें तो आप देख सकते हैं आइटी मुंबई कानपूर खड़कपूर चेन नहीं की कुछ टॉप कॉलेजिस हैं मैं यह नहीं बोल रहा हूं कि सिर्फ यही कॉलेजिस हैं बहुत सारे कॉलेजिस हैं लेकिन जो टॉप कॉलेजिस हैं उसकी लिस्ट बनाई है हमने जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख और इसके अलावा तो और एक अथॉरिटी सोरी दो और ऐसी अथॉरिटी हैं जो इस एरोनौटिकल इंजिनिंग की कोर्स को अप्रूव करती हैं जिसके अंडर ये कोर्स इंस्पेक्ट होता है अब अगर हम बात करें कोर्स जो यूनिवरसिटी कोर्स को ओफर कर रही तो आप इसके अधिक सकते हैं तमिल नाडू में है यू उत्रप्रदेश में हैं आंधर प्रदेश में करनाटिका में हैं पंजाब में महराश्ट में ये कुछ टॉप कॉलेजिज हैं टॉप यूनिवरसिटीज हैं जो कि आपको एरोनौटिकल इंजिनिरिंग करवाती हैं फिर अग बहुत अच्छा करियर बन सकता है और फाइनली डिफेंस सर्वेसेज फिर उसके बाद अगर आपकी सेलवी की बात करें तो 2.34 से लेके ये 50 लैक पर एनम तक पहुंच जाती है जो कि एक बहुत अच्छा है अगर आप इस करियर को देख रहे हैं और अगर हम अरनिक डिटे अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके साथ बैल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारे नेक्स्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिलें So thank you guys for watching and see you in the next one